नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sanodiya 91 पर। मैं हूं आपका दोस्त vanrakshak राजन सनोडिया। देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं MP FORESTGUARD परीक्षा 2025 के दृष्टिकोण से जीके और जीएस की क्लास नंबर पाँच। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। क्वेश्चन नंबर एक है, भारत कितने देशों के साथ स्थलीय सीमा साझा करता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ठीक है, भारत के पड़ोसी देश, स्थलीय सीमा, जलीय सीमा, सबसे कम सीमा, सबसे अधिक सीमा, ये सारे फैक्ट आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। ठीक है, तो भारत कितने देशों के साथ स्थलीय सीमा साझा करता है? तो देखिए, भारत जो है सात देशों के साथ स्थलीय सीमा साझा करता है। ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा। याद रखना दोस्तों। अब अगर आपसे पूछ ले कभी धोखा से कि कौन से देश के साथ सीमा साझा करता है या कौन से देश के साथ सीमा साझा नहीं करता है, तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, उन सारे देशों के नाम याद होना चाहिए। तो भारत सात देश के साथ स्थलीय सीमा साझा करता है। वो सात देश कौन कौन से हैं? एक है अफगानिस्तान, नंबर दो पाकिस्तान, नंबर तीन नेपाल, नंबर चार भूटान, नंबर पाँच चीन, नंबर छः म्यांमार और नंबर सात बांग्लादेश। अब आप कहोगे सर कि भारत का पड़ोसी देश तो श्रीलंका भी है, लेकिन याद रखना श्रीलंका जो है भारत के साथ स्थल से नहीं जुड़ा है, वो जुड़ा हुआ है जल से। ठीक है, आपको पता होगा भारत और श्रीलंका के बीच में पाक जल संधि है। देखिए, पाक जल संधि से ऐसा लगता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में होगा, लेकिन नहीं, भारत और श्रीलंका के बीच में पाक जल संधि या पाक स्ट्रेट है। ठीक है, चलिए इसके बाद याद रखना दोस्तों, सबसे अधिक स्थलीय सीमा किस देश के साथ लगती है भारत की? तो बांग्लादेश के साथ लगती है। और कितनी लगती है? चार हजार छियानवे किलोमीटर लगती है। और सबसे कम स्थलीय सीमा किस देश के साथ लगती है? तो अफगानिस्तान के साथ लगती है, एक सौ छह किलोमीटर मात्र। ठीक है, याद रखना। अगर आपसे पूछे कि भारत की सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है, तो याद रखना गुजरात है। और अगर आपसे पूछे कि भारत की सबसे कम तटरेखा वाला राज्य कौन सा है, तो गोवा है। ठीक है, वो सारी चीज़ें हम जलीय सीमा वाले क्वेश्चन में सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो, लिटिल मास्टर के नाम से कौन सा खिलाड़ी जाना जाता है? तो लिटिल मास्टर के नाम से कौन सा खिलाड़ी जाना जाता है? देखिए यहाँ पर मिस टाइपिंग हुई है, लिटिल मास्टर की जगह यहाँ पर क्या कर लीजिए, यहाँ सुनील गावस्कर कर लीजिए, एस जी लिख लीजिए। ठीक है, तो लिटिल मास्टर के नाम से कौन सा खिलाड़ी जाना जाता है? इसका सही उत्तर हो जाएगा option number D, Sunil Gavaskar. Sunil Gavaskar को दोस्तों याद रखना लिटिल मास्टर के नाम से जाना जाता है। आपको पता होगा सचिन तेंदुलकर को क्या कहते हैं? मास्टर ब्लास्टर कहते हैं। विराट कोहली को क्या कहा जाता है? किंग कोहली कहा जाता है। सौरव गांगुली को क्या कहा जाता है? सौरव गांगुली को कहा जाता है बंगाल का टाइगर या दादा भी कहा जाता है। ठीक है, तो याद रखना सारे उपनाम से संबंधित क्वेश्चन भी एग्जाम में आते हैं। Sachin Tendulkar master blaster, Sunil Gavaskar little master, Virat Kohli king Kohli, Sourav Ganguly Bengal tiger या दादा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, एनी बेसेंट जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष कब बनती हैं? तो एनी बेसेंट जो है दोस्तों याद रखना 1917 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनती हैं। आपको पता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ पचासी में हुई थी, 1885 में हुई थी और सर ए ओ ह्यूम ने इसकी स्थापना की थी। किसने की थी? सर ए ओ ह्यूम ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में की थी। याद रखना दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो प्रथम महिला अध्यक्ष थी वो थी एनी बेसेंट। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो प्रथम महिला अध्यक्ष बनती हैं वो एनी बेसेंट बनती हैं 1917 में, और ये अधिवेशन जो होता है कोलकाता में होता है। कोलकाता अधिवेशन में एनी बेसेंट जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष बनती हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपसे कभी पूछ ले कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय, देखिए महिला अध्यक्ष है एनी बेसेंट, लेकिन भारतीय महिला अध्यक्ष कौन है? तो ये है सरोजनी नायडू। ठीक है, ये 1925 के कानपुर अधिवेशन में अध्यक्ष बनती हैं। तो ये एनी बेसेंट जो थी ना दोस्तों, ये भारतीय नहीं थी, ये इंडियन नहीं थी, ये विदेश से आई हुई थी, ये लंदन से आई हुई थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, भारतीय पुनर्जागरण का पिता किसे कहा जाता है? तो ये तो आपको पता होगा, बच्चे बच्चों को पता रहता है। ठीक है, भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहो या नवप्रभात का तारा कहो या आधुनिक भारत का निर्माता कहो, सारी उपनाम किसके हैं? राजा राममोहन राय के हैं। ठीक है, चलिए देखिए दोस्तों याद रखना है, भारतीय पुनर्जागरण का पिता राजा राममोहन राय को कहा जाता है, या भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत किसे कहा जाता है? राजा राममोहन राय को कहा जाता है। आधुनिक भारत का जनक किसे कहते हैं? राजा राममोहन राय को कहते हैं। ठीक है, याद रखना राजा राममोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना कब की थी? 1815 में की थी। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, 1815 में राजा राममोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना की थी और 1828 में ब्रह्म सभा की स्थापना या ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। इन्हें जो राजा राममोहन राय है ना, राजा राममोहन राय जो नाम है इनका, इसके आगे जो राजा लिखा हुआ है ये उपाधि मिली थी, और ये उपाधि किसने दी थी राजा की? इन्हें अकबर द्वितीय ने दोस्तों राजा की उपाधि दी थी। और अगर आपसे कभी धोखा से पूछ ले कि राजा राममोहन राय इनकी समाधि कहाँ पर स्थित है, तो याद रखना ब्रिस्टल इंग्लैंड में इनकी समाधि बनती है। कहाँ पर बनती है? ब्रिस्टल इंग्लैंड में राजा राममोहन राय की समाधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच, अनुसूचित जनजाति के लिए लोकसभा में कितनी सीट आरक्षित है? अनुसूचित जनजाति मतलब दोस्तों एसटी, शेड्यूल्ड ट्राइब, और एससी मतलब क्या होता है? शेड्यूल्ड कास्ट, इसे कहते हैं अनुसूचित जाति। ठीक है, तो अनुसूचित जनजाति के लिए लोकसभा में कितनी सीट आरक्षित है ये आपको बताना है, मतलब एसटी के लिए कितनी सीट आरक्षित है लोकसभा में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 47, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। देखिए दोस्तों याद रखना, जो भारत की संसद का निम्न सदन है ना, उसे लोकसभा कहते हैं, ठीक है। और उच्च सदन को क्या कहते हैं? उच्च सदन को कहते हैं राज्यसभा। देखिए, भारत की संसद का जो निम्न सदन लोकसभा है, इसमें अधिकतम संख्या सदस्यों की हो सकती है पाँच सौ बावन, हो सकती है पाँच सौ बावन। पाँच सौ बावन से पाँच सौ तिरपन किसी भी कंडीशन में नहीं होगी, लेकिन वर्तमान में इनकी संख्या है पाँच सौ तिरतालीस, फाइव फोर्टी थ्री। और इसमें से क्या हुआ है, जो अनुसूचित जनजाति है मतलब एसटी है, उसके लिए 47 सीट है और एससी के लिए 84 सीट है। अगर टोटल पूछ ले तो सैंतालीस और चौरासी को जोड़ लेना, 131 टोटल सीट आरक्षित है एसटी और एससी के लिए। वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष कौन है पूछे तो ओम बिरला है। और प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? गणेश वासुदेव मावलंकर थे। अगर आपको पता होगा तो बताइए कि लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे, ठीक है। प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे लोकसभा के, कई बार मैं पढ़ा चुका हूं, बताइए कमेंट करके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस महाद्वीप में एक भी सरीसृप नहीं है? सरीसृप मतलब क्या होता है? रेंगने वाले जीव जंतु जिसको कहते हैं, ठीक है। तो ये इसका सही आंसर होगा अंटार्कटिका। अंटार्कटिका में एक भी सरीसृप नहीं है, याद रखना। आपको पता है सात महाद्वीप है, जिसमें सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया महाद्वीप है। और सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो ऑस्ट्रेलिया है। याद रखना, अंटार्कटिका महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया से बड़ा है, ये मत सोचना कि बर्फ जमी है तो छोटा है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप सबसे छोटा है और सबसे बड़ा कौन सा है? एशिया है। और टोटल सात महाद्वीप हैं पूरे विश्व में। तो अंटार्कटिका महाद्वीप के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं। अंटार्कटिका महाद्वीप की खोज किसने की थी? कैप्टन जेम्स क्लार्क रॉक ने की थी 1911 में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, जेम्स कुक का नाम भी आता है यहाँ पर, एक जेम्स कुक, जेम्स कुक का नाम भी आता है, लेकिन इन्होंने क्या किया? खोज नहीं किया था। इन्होंने क्या किया था? खोजने का प्रयास किया था, ठीक है। चलिए, दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा महाद्वीप है। दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? अंटार्कटिका है। याद रखना, ये जो अंटार्कटिका महाद्वीप है ये प्रशांत महासागर, हिंद महासागर और अटलांटिक महासागर, ठीक है, तीन महासागरों से घिरा हुआ है, ठीक। और इसलिए इसे दोस्तों श्वेत महाद्वीप कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें सारे वर्ष, सारे वर्ष क्या, हमेशा बर्फ जमी रहती है और बर्फ होती है सफ़ेद। क्या होती है? सफ़ेद। इसलिए इसे हम क्या कहते हैं? श्वेत महाद्वीप कहते हैं। अच्छा, गतिशील महाद्वीप भी अंटार्कटिका महाद्वीप को कहा जाता है। देखिए दोस्तों, जो अंटार्कटिका महाद्वीप है इसमें जमी हुई है बर्फ। अब बर्फ पिघलती है, ठीक है, कहीं ज़्यादा जम जाती है, कहीं कम पिघल जाती है, कहीं ज़्यादा पिघल जाती है, तो आकार क्या होता रहता है? चेंज होते रहता है। इसलिए आकार में परिवर्तन के कारण इसे गतिशील महाद्वीप भी कहते हैं। याद रखना, गतिशील महाद्वीप आकार में परिवर्तन के कारण कहते हैं। ये मत सोचना कि गतिशील महाद्वीप मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान जा रहा है, ऐसा नहीं है, ठीक है। इसकी सर्वोच्च चोटी अगर आपसे पूछे कि अंटार्कटिका महाद्वीप की सर्वोच्च चोटी कौन सी है या सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो विंसन मासिफ, याद रखना।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात, बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किया था। याद रखना, बारदोली सत्याग्रह कब होता है? 1928 में होता है। लेकिन होता क्यों है, ये भी तो इंपॉर्टेंट चीज़ है ना। जहां भी दोस्तों कोई सत्याग्रह होता है, कोई विद्रोह होता है, तो किसी चीज़ के विरोध के लिए होता है, ठीक है। तो ये बारदोली सत्याग्रह क्यों हुआ था? देखिए, बारदोली एक जगह थी, ठीक है, गुजरात में ये जगह है। तो किसान आंदोलन था एक प्रकार का, ठीक है। किसानों ने आंदोलन क्यों किया? क्योंकि लगान में वृद्धि हो गई थी और लगान में वृद्धि होने के कारण क्या हुआ, किसानों ने वहां पर विरोध किया। यही बारदोली सत्याग्रह था और 1928 में होता है। और देखिए, विरोध जब होता है, कोई भी चीज़ होती है, ठीक है, आज के समय में भी देखिए कोई हड़ताल हड़ताल होती है तो वहाँ कोई एक नेता बनाया जाता है ना एक को, ठीक है, एक आदमी को नेता बनाया जाता है। तो उसी समय सरदार वल्लभ भाई पटेल ने उनका क्या किए थे, नेतृत्व किए थे, ठीक है। और सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत का लौह पुरुष भी कहा जाता है, ये भी याद रखना, ठीक है। अब देखिए भाई साहब, देखो इन्होंने जब नेतृत्व किया तो नेतृत्व किया तो जब विरोध करने गए थे तो उनके साथ महिलाएं भी गई थी। तो महिलाएं ने वल्लभ भाई पटेल को कहा कि ये हमारे सरदार हैं, क्या है, सरदार हैं। तो सरदार की उपाधि बारदोली की महिलाओं ने दी, ठीक है, लेकिन प्रदान किसने किया, महात्मा गांधी ने दी है, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दिया, तो उपाधि दी थी बारदोली की महिलाओं ने, ठीक है। लेकिन उसको दिया किसने, कि महात्मा गांधी ने ऑफिशियल रूप से कह दिया कि आज से आप हमारे सरदार हो गए, ठीक है। इस प्रकार से अगर दोनों ऑप्शन में देखें तो दोनों सही होंगे, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? बताइए, भारत में गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? आपको पता है दिल्ली सल्तनत में पांच वंश हुए। पांच वंश के नाम आपको याद होना चाहिए। सबसे पहले तो गुलाम वंश, फिर खिलजी वंश, फिर तुगलक वंश, फिर सैयद वंश और फिर लोदी वंश, ठीक है। तो याद रखना, भारत में गुलाम वंश का संस्थापक कौन था। देखो दोस्तों, मुझे कैसे याद है ये वंश के क्रम, मैं आपको एक ट्रिक बताना चाहता हूँ। जब मैं एम पी पी एस सी का एग्जाम दे रहा था, ठीक है, एम पी पी एस सी का एग्जाम दे रहा था, तो मुझे ये, मैं पढ़ा ज़रूर, लेकिन मुझे याद नहीं था कि इनका क्रम क्या है, ठीक है। और ये क्वेश्चन आ गया कहाँ, एग्जाम में, एम पी पी एस सी 2018 की बात बता रहा हूँ, ठीक है। सही क्रम क्या होगा, ठीक है, तो मुझे पता नहीं था, तो मैंने आंसर लगा के आया, ठीक, और आंसर मेरा हो गया गलत, ठीक। तब मुझे सीखने को मिला ये बात, तब मुझे ये सीखने को मिला कि गुलाम वंश का मतलब, गुलाम वंश कह रहा हूँ, दिल्ली सल्तनत के सारे वंशों के क्या क्रम भी याद होना चाहिए, ठीक है, और सन भी याद होना चाहिए। हम क्या करते हैं, ऊपर ऊपर पढ़ लेते हैं और क्वेश्चन कहीं से भी कुछ भी प्रकार का पूछ लेता है, ठीक है। तो सारे फैक्ट को कवर करके आपको देखना है, है ना।
चलिए, भारत में गुलाम वंश का संस्थापक था कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। चलिए देखिए दोस्तों, याद रखना, गुलाम वंश का संस्थापक कुतुबुद्दीन ऐबक था, खिलजी वंश का जलालुद्दीन खिलजी था, तुगलक वंश का गयासुद्दीन तुगलक था, लोदी वंश का बहलोल लोदी था और सैयद वंश का संस्थापक खिजर खां था। आपको पता है दोस्तों, पानीपत की प्रथम लड़ाई कब होती है? 1526 में होती है। इसमें क्या हुआ था? बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था और बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराकर क्या किया था? मुगल वंश की स्थापना की थी। इसलिए सल्तनत काल या दिल्ली सल्तनत का जो टाइम पीरियड रहता है 1206 से लेके 1526, ठीक है। लोदी मतलब बहलोल लोदी, ठीक है। बहलोल लोदी क्या था? लोदी वंश का संस्थापक था और इब्राहिम लोदी जो है अंतिम शासक था, ठीक है। और उसी के साथ क्या हो जाता है? दिल्ली सल्तनत समाप्त हो जाती है पानीपत की प्रथम लड़ाई के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का सबसे बड़ा चाय उत्पादक राज्य कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा चाय उत्पादक राज्य है असम। क्या है भाई साहब? असम। ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का सही जवाब होगा। भारत का सबसे बड़ा चाय उत्पादक राज्य कौन सा है? असम है, ठीक है। देखिए दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा चाय उत्पादक देश असम है, ठीक है, राज्य असम है। विश्व का सबसे बड़ा चाय उत्पादक देश पूछे तो चाइना है, ठीक है। अगर भारत की चाय नगरी किसे कहते हैं तो डिब्रूगढ़ को कहते हैं। ये असम का एक शहर है डिब्रूगढ़, इसे भारत की चाय नगरी कहते हैं। भारत का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है तो कर्नाटक है। भारत का सबसे बड़ा चावल उत्पादक राज्य कौन सा है तो पश्चिम बंगाल है। देखिए, भारत का सबसे बड़ा चावल उत्पादक राज्य पश्चिम बंगाल है, लेकिन अगर आपसे पूछे कि धान का कटोरा किस राज्य को कहते हैं तो छत्तीसगढ़ को कहते हैं, ठीक है। भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य कौन सा है तो उत्तर प्रदेश को गन्ना उत्पादक राज्य कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शतरंज खेल का जन्मदाता किस देश को कहा जाता है? तो शतरंज खेल का जन्मदाता है ये कहा जाता है भारत को। देखिए, चाहे शतरंज हो, चाहे पोलो हो, ठीक है, और चाहे कबड्डी हो, ठीक है, ये तीनों खेल है, इनके जन्मदाता किस देश को कहा जाता है? ये भारत को ही कहा जाता है, ठीक है। चलिए देखते हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट। देखिए दोस्तों, कबड्डी, शतरंज और पोलो खेल का जन्मदाता भारत को ही माना जाता है और क्रिकेट का जन्मदाता इंग्लैंड को माना जाता है। पोलो खेल का प्रचलन भारत के मणिपुर राज्य में सबसे ज़्यादा हुआ था, इस चीज़ को आपको याद रखना है। पोलो खेल का प्रचलन सबसे पहले भारत के मणिपुर राज्य में सबसे ज़्यादा हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे बताइए। तो भारतीय रिजर्व बैंक के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल बनते हैं C D Deshmukh. Option number D इसका सही जवाब होगा। देखिए दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को होती है। इसका मुख्यालय मुंबई में है। राष्ट्रीयकरण इसका 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। इसके प्रथम गवर्नर बने थे कौन? ओसबोर्न स्मिथ। और प्रथम भारतीय गवर्नर बने थे सी डी देशमुख। और वर्तमान में गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 12।
संविधान की संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे? संचालन मतलब क्या होता है? चलाने वाले, ठीक है। तो संचालन समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है संविधान की संचालन समिति के अध्यक्ष थे। देखिए दोस्तों, संविधान की बहुत इंपॉर्टेंट समिति है, ठीक। संचालन समिति के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, प्रारूप समिति के डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, प्रांतीय संविधान समिति के सरदार वल्लभ भाई पटेल थे और संघ शक्ति समिति के पंडित जवाहरलाल नेहरू थे और झंडा समिति के पूछे तो जेबी कृपलानी थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई थी? अशोक, अजातशत्रु, कनिष्क या कालाशोक? तो बताइए प्रथम बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में होती है? तो प्रथम बौद्ध संगीति जो हुई थी वो अजातशत्रु के शासनकाल में हुई थी, ठीक है। किसके शासनकाल में? अजातशत्रु के शासनकाल में होती है। देखिए प्रथम बौद्ध संगीति जो है अजातशत्रु, द्वितीय बौद्ध संगीति कालाशोक है, तृतीय बौद्ध संगीति अशोक और चतुर्थ बौद्ध संगीति फिर कनिष्क। अ का अ आ का आ का, ये क्रम याद रखना, प्रथम द्वितीय तृतीय चतुर्थ का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? तो भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है विशाखापट्टनम और ये पड़ता है कहाँ पर? आंध्र प्रदेश में। कहाँ पड़ता है भाई साहब? आंध्र प्रदेश में है विशाखापट्टनम और ये भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है। याद रखना, भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है विशाखापट्टनम, आंध्र प्रदेश में है। भारत का ज्वारी बंदरगाह है कांडला, गुजरात में है, ठीक है। इसके अलावा भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह मुंबई है और भारत का एकमात्र नदी बंदरगाह है कोलकाता है, ये हुगली नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, शेर शाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? बताइए शेर शाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो शेर शाह का मकबरा सासाराम में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। अब मुझे बताइए आप कमेंट करके, ये अभी एसएससी सीजीएल में क्वेश्चन पूछा गया था कि शेर शाह का मकबरा सासाराम वर्तमान में किस राज्य में स्थित है? यदि आपको पता होगा तो कमेंट करके बता देना, ठीक है। चलिए देखिए दोस्तों, ये सारे मकबरे लिख दिया हूँ, ठीक है। ये हंड्रेड परसेंट यहाँ से एक दो क्वेश्चन आ ही जाते हैं एग्जाम में, ठीक। बाबर का मकबरा पूछे तो काबुल में था, ठीक है। हुमायूं का पूछे तो दिल्ली में था। अकबर का मकबरा सिकंदरा में था, ये अभी यूपी पुलिस कांस्टेबल में आया था, ठीक है। इसके बाद जहांगीर का लाहौर में था, शाहजहां का मकबरा आगरा में था, औरंगजेब का मकबरा दौलताबाद में था, शेर शाह का मकबरा सासाराम में था। देखिए कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होते हैं जो ऑनलाइन एग्जाम विभिन्न शिफ्टों में हो रहे हैं ना, उनमें क्या करता है एग्जामिनर, ये पूरे क्वेश्चन क्या करेगा, एक टॉपिक उठाएगा और अलग अलग शिफ्टों में एक एक मकबरा पटक देगा, ठीक है। अलग अलग शिफ्टों में क्या करता है वो एक एक क्वेश्चन पटक देता है। ये पैटर्न चल रहा है आजकल जो सिर्फ विभिन्न शिफ्टों में जो एग्जाम हो रहे हैं उसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसरो का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? बताने की जरूरत नहीं है, बेंगलोर में इसरो का मुख्यालय है। कर्नाटक की राजधानी बेंगलोर है। इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। इसकी स्थापना होती है 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। मुख्यालय बेंगलुरु में है और वर्तमान अध्यक्ष एस सोमनाथ हैं। प्रथम अध्यक्ष विक्रम साराभाई थे, जिन्हें भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? तो 1973 में भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत होती है, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, वन्य प्राणी संरक्षण अधिनियम 1972 में। ठीक है, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में, जल प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम 1974 में और ये पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में लागू हुआ था। ये चारों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान भारत में कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री कौन है? तो बताने की जरूरत नहीं है, शिवराज सिंह चौहान, जो मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री थे, ये वर्तमान में भारत के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री बन चुके हैं। देखिए दोस्तों, याद रखना, वर्तमान में भारत के गृह मंत्री कौन है पूछे तो अमित शाह हैं, सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी जी हैं, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री जेपी नड्डा जी हैं और कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री शिवराज सिंह चौहान जी हैं। आज का अंतिम, अंतिम सवाल नहीं, उन्नीसवां नंबर सवाल है दोस्तों, राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? तो 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। ठीक है, 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। देखिए 2 अक्टूबर को गांधी जयंती मनाई जाती है, 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है। देखिए 5 सितंबर को राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाते हैं डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्म दिवस के अवसर पर। लेकिन 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाते हैं, 11 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाते हैं और 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस मनाते हैं। ये अक्टूबर महीने के बहुत इंपॉर्टेंट दिवस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और अंतिम सवाल है, शून्य अंश अक्षांश एवं शून्य अंश देशांतर रेखा किस महासागर में काटती हैं? तो इस सवाल का सही जवाब होगा अटलांटिक महासागर। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा। शून्य अंश अक्षांश एवं शून्य अंश देशांतर रेखा एक दूसरे को अटलांटिक महासागर में काटती हैं। देखो ये ग्लोब है, क्या है भाई साहब? ये ग्लोब है। जीरो अंश अक्षांश रेखा को कहते हैं, क्या कहते हैं? विषुवत रेखा कहते हैं या भूमध्य रेखा कहते हैं। ठीक है, तो शून्य अंश अक्षांश और शून्य अंश देशांतर रेखा जो एक दूसरे को काटती हैं, यहाँ महासागर की बात हो रही है तो अटलांटिक महासागर में ये एक दूसरे को काटती हैं। ठीक है, याद रखना। चलिए तो दोस्तों ये हो गए आपके 20 क्वेश्चन, है ना। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और देख लेते हैं यहाँ पर। शून्य अंश अक्षांश एवं शून्य अंश देशांतर रेखा अटलांटिक महासागर में काटती है। 180 अंश देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं। दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी को गोहरे कहते हैं और बेरिंग जल संधि जो है अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समानांतर स्थित है। ठीक है, चलिए याद रखना दोस्तों, प्रधानमंत्री जनधन योजना की शुरुआत कब हुई थी?
नरेंद्र मोदी स्टेडियम किस शहर में स्थित है? मोतियों का शहर किस शहर को कहा जाता है? और ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? अगर आपको पता होगा तो इन चार सवालों के जवाब जरूर देना, या जितने भी बनते होंगे तो जरूर देना, ताकि आपको पता चल सके कि आप किस लेवल की तैयारी में पहुंच चुके हैं। अगर आपको चार में से एक भी क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं तो ये मान के चलिए आपका जीके का लेवल अभी बहुत डाउन है। ठीक है, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। Thank you, जय हिंद, जय भारत।